हरे कृष्णा, राधे राधे। सभी कृष्ण भक्तों को ज्योति का नमस्कार, दंडवत प्रणाम, हैप्पी Karwa Chauth. और आ, बस यहाँ पर मैं सुबह आज कार्तिक मास है, मैं उठती हूँ, पर आज तो ये वाला दिन तो स्पेशल था। मुझे इंतज़ार रहता है राधा रानी और कृष्णा जी का shringar करने का। तो आज मैंने सुबह फटाफट ठाकुर जी को नहला धुला के, मैं तीन बजे उठ गई थी, ठाकुर जी को नहला धुला के मैंने ठाकुर जी इन सेंस लड्डू गोपाल जो हैं सारे, उनको मैंने नहला धुला के तैयार किया। फिर बीच में मैंने आरती की, दीपदान किए और उसके बाद मैंने आ, सरगी खाई। सरगी खा के मैंने ठाकुर जी और राधा रानी के shringar की शुरुआत की। और shringar अभी तक का जो कंप्लीट हुआ है, अभी दोपहर के दो बजने वाले हैं, तो अभी तक का जो shringar कंप्लीट हुआ है वो मैं आपके सामने पेश कर रही हूँ। आप देखिएगा। यहाँ पर किसी ने रिक्वेस्ट की थी कि आप पायल कैसे पहनाते हैं। ये कोई भी पायल, मैं तरह तरह की पायल पहनाती हूँ, कोई डोरी वाली होती है, किसी के पीछे मैं गम लगा के उनको पहना देती हूँ। तो जैसी जैसी रिक्वायरमेंट होती है वैसी वैसी पायल पहना देती हूँ। कभी कंगन टाइप चांदी के बना रखे हैं वो पहना देती हूँ, और कभी चेन, बॉल चेन है उनको लपेट के बना देती हूँ। तो ऐसा करके चेंज करते रहते हैं। और उसमें आ, कोई मतलब मैं बनाती नहीं हूँ, मुझे पायल वायल बनानी नहीं आती है, ऐसे ही बॉल चेन की पायल मतलब राउंड राउंड घुमा देती हूँ। और यहाँ पर ये ड्रेस भी आ, मैंने आ, उनका नाम, हाँ, कृष्णा shringar विद साक्षी, साक्षी की वीडियो से देख के मैंने ये ड्रेस बनाई है। बहुत सुंदर ड्रेस बनी है, मैंने नहीं बनाई, ये ठाकुर जी और राधा रानी ने बनवाई है। मेरी कोई भी साथ नहीं कि मैं कुछ बना पाऊँ, और उन्होंने ही बनवाई है, जो उनको पसंद था उन्होंने वही करवाया है। मैंने मजेंटा और पिंक कलर का वो दूसरा वाला कपड़ा निकाल के रखा हुआ था कि उसकी ड्रेस सिलूँगी। पहले ड्रेस बाहर से सिल के आने वाली थी, पर फिर आ, उनकी तबीयत ठीक नहीं थी तो फिर आ, उन्होंने मना नहीं किया, उनकी तबीयत ही ठीक नहीं थी, उनके बेटे की भी तबीयत ठीक नहीं थी। फिर मैंने बोला कि ठीक है मैं घर पे सिल लेती हूँ। तो मैंने कपड़ा पिंक और मजेंटा निकाल के रखा था, पर ठाकुर जी को पहनना और राधा रानी को ये था, तो वो कपड़ा कुछ कॉम्बिनेशन जम नहीं रहा था। तो फिर मैं मार्केट गई, मार्केट से मैं ये वेलवेट लेके आई क्योंकि यहाँ मौसम चेंज हो गया था। तो ये कपड़े उन्होंने पहन के रखने हैं अभी, जब तक दिवाली नहीं आती या बीच में एक shringar एकादशी पे मैं करूँगी शायद, तो तब देखती हूँ। तो मैंने सोचा कि ठंड है हल्की हल्की, तो मैंने कहा चलो मैं वेलवेट का ही बना लेती हूँ। ज़्यादा मोटा नहीं है, मैंने अंदर लाइनिंग नहीं लगाई, ये अच्छी वाली वेलवेट थी, इसमें लाइनिंग लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी और बड़ा स्मूथली आराम से कपड़े सिल गए थे। मैं पहले दिल्ली से एक दूसरी वाली वेलवेट लेके आई थी, भाई वो तो बड़ी ख़तरनाक थी, उसको सिलते सिलते वो आड़ी तिरछी हो जाती थी, लाइनिंग कहीं और निकल जाती थी और इतना मोटा मोटा पेट वाला जो वो था नेफा, वो इतना मोटा हो जाता था। बहुत बहुत मेरा पहले वाले मतलब वेलवेट का पिछले साल मेरा बहुत नुकसान हुआ। एक तो मुझे सिलना नहीं आता था तब तो, और फिर मेरे को नॉलेज नहीं थी, मुझे लगा लाइनिंग लगानी है, लाइनिंग लगा के तो वो मशीन भी नहीं चल रही थी, मशीन की कितनी सुइयाँ तोड़ी मैंने। अब मुझे पता चला है, किसी ने बताया है कि कौन सी वेलवेट लेनी चाहिए, तो वो वेलवेट लिए जिसके नीचे हम लाइनिंग नहीं लगाएंगे पर पतला पेटीकोट ब्लाउज़ हम नीचे पहना सकते हैं, उतना पतला हो जा पतला होता है पर सिलने में बहुत आसानी रहती है। तो यहाँ कुछ ऐसा भी हो सकता है कि कतरन मार्केट से मैं लाई हूँ, वो सस्ती थी तो शायद वो अच्छी नहीं थी, और ये थोड़ी महंगी है तो थोड़ी, हाँ हो सकता है, मतलब यहाँ से जो मैंने ली है वो महंगी है पर दिल्ली से वो सस्ती ही मिलेगी। तो पर अभी जो मैं लाई हूँ वो एक एक वेलवेट मैं यहाँ से लेके आई हूँ। मैं अभी दिल्ली से थोड़े दिन पहले गई थी तो मैं लेके आई थी कतरन मार्केट से थोड़े कपड़े, पर उनमें वो ऐसा कुछ मैं सोच के लाई नहीं थी Karwa Chauth के लिए। तो Karwa Chauth के लिए मैंने हिसार से ही लिया है, दिवाली के लिए भी मैंने लिया है, वो भी मैं आपको अभी सिलूँगी तो बताऊँगी। पर मैं सिलाई का वीडियो नहीं बनाती हूँ क्योंकि सिलाई मेरी ऐसी रहती है, मेरे को ना ढंग से काटना आता है ना मुझे मेज़रमेंट पता चलते हैं, मैं ऐसे तुक्के ताके से ही काटती रहती हूँ साथ साथ रख रख के, तो इसलिए मैं उसका वीडियो नहीं शेयर करती हूँ। थोड़ा बहुत ऐसा क्लिप लगा देती हूँ, वो भी वो वॉइस ऑफ ज्योति में लगा देती हूँ थोड़ा कि हाँ मैं आज दिन में ये काम कर रही थी। तो यहाँ पर मैंने ज्वेलरी भी खुद बनाई है सारी। आ, ये कंगन मेरे बने हुए नहीं है, गले का हार और कानों के और तिलक जो भी है, मैं मैं फिर भूल जाती हूँ कि ये मैंने नहीं बनवाया, ठाकुर जी और राधा रानी ने बनवाया है, उन्होंने ही मुझे प्रेरणा दी है और जो उनको पसंद था वो उन्होंने मार्केट से मंगवा लिया और वो बन गया। बस आपसे यही कहना चाहूँगी कि आप ये shringar को देखिएगा, आपको राधा कृष्ण कैसे लग रहे हैं, प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मैंने बहुत मेहनत की है। आ, आप देखिए, मेरे को ना आ, कल मतलब अभी दो तीन दिन से मेरे हस्बैंड बीमार थे, तो मेरे को हेल्प नहीं थी घर पे, किसी की भी बीच में हेल्प कर देते हैं वो, हेल्प नहीं थी किसी की, तो मेरे को दिक्कत हो रही थी कि कपड़े सिलने थे, क्योंकि फिर मैं मैं कैसे, मैं पूरे परिवार को एक जैसे कपड़े पहनाती हूँ, राधा कृष्ण को भी, लड्डू गोपाल को भी, सबको एक जैसे ड्रेसेस पहनाती हूँ। तो ज़्यादा कपड़े थे, फिर अपना Karwa Chauth भी था, फिर घर घर के काम भी बहुत हो जाते हैं, आप समझते ही हो। पूरा दिन भले बच्चे नहीं हैं पर हम बुढ़े भी बच्चों से कम नहीं हैं, हमारी भी बड़ी डिमांडें फरमाइशें रहती हैं। तबीयत ख़राब थी हस्बैंड की, तो उनकी थोड़ा मतलब नींद में अब ये बना दे, अब मुझे कॉफ़ी बना, अब मुझे कॉफ़ी बना दे, अब मुझे चाय बना दे, अब ये दे दे, वो दे दे, तो बस कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चल रहा था। और फिर ये है कि मेरे को बाहर भी जाना पड़ता था, कभी पार्लर आईब्रो बनाने गई, फिर मेहंदी लगवाने गई, फिर कुछ ख़रीदारी करने गई। तो वो जाओ तो आपको तो पता है कि लेडीज़ बोल के जाएंगी मैं एक घंटे में आ रही हूँ या दो घंटे में, और लगेंगे तो उनको चार घंटे, क्योंकि मैं पार्लर सिर्फ आईब्रो अपर लिप्स करवाने गई थी और कुछ नहीं करवाने गई थी, तो भी पार्लर में मुझे चार घंटे लगे, क्योंकि वहाँ वेटिंग नंबर लगे हुए थे। तो उन्होंने मतलब आईब्रो वाले को तो कंसीडर ही नहीं किया। तो फिर मैंने बोला ठीक है हैंड वैक्स कर देना भाई, हैंड वैक्स का बोला तो मेरा नंबर आया और मेरे को चार घंटे लग गए। मैं सुबह साढ़े नौ बजे की गई और एक बजे घर आई। तो वहाँ इतनी भीड़ें थी, इतनी भीड़ें थी, मैं आपको बता नहीं सकती पार्लर में। वहाँ मैंने वीडियो बनाना था, पर सब आपको पता ही है पार्लर में वीडियो अलाउ नहीं होता। हाँ, मेकअप वगैरह हो रहा हो तो हो सकता है, पर ये हाँ प्री मेकअप जो सब होता है वो उसका वीडियो नहीं बनाया जाता, तो इसीलिए मैं कोई वीडियो शूट नहीं कर पाई। मेहंदी के उधर भी गई, मेरे साथ तो कोई नहीं था, तो मैंने एक थोड़ा सा क्लिप लिया मेहंदी वालों का, उसके बाद मैं खुद लगवाने लग गई। मैंने अपना मोबाइल अपने पर्स में डाल दिया और उसके बाद तो मैं वीडियो बना नहीं पाई और घर आ गई। तो यहाँ पर मेहंदी मुझे अच्छी चढ़ गई है। सुबह मैंने सरगी में राधा रानी को मेहंदी लगा दी थी, उनको सरगी खिला दी थी। अभी एक्चुअल में क्या है, जो राधा रानी और कृष्णा जी मेरे घर हैं, इनका मैं रिचुअल्स करती हूँ, पर अभी इनकी हमने अपने घर पे शादी नहीं करवाई है। तो वो भी कहते हैं बहुत खर्चा होता है, धूमधाम से होती है, उस आ, उसको प्रॉपर तरीके से की जाती है। तो देखेंगे कभी कोई मौका लगा, कोई चांस लगा तो वो बात की बात है, पर अभी कुछ ऐसा है नहीं है हमको हमको ऐसा कुछ अभी है नहीं है। अभी देखेंगे कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता। तो बाद में जब उनकी मर्ज़ी होगी राधा कृष्णा की तब। यहाँ पर मैंने बड़ा ट्राई किया, मैं आपको बिलीव करेंगे, मैं बहुत पैसे ख़राब कर चुकी हूँ। तीन बार मैं बाल ला चुकी हूँ और मैंने बहुत ट्राई किया घर पे चोटी बनाने का, जूड़ा बनाने का। मेरे से नहीं बन रहे वो बाल, मशीन पे चल नहीं रहे, सिलाई ख़राब हो रही है, मशीन में सुई टूट रही है मेरे से और कुछ नहीं बन पा रहा। अभी यही जो पुराने बाल थे मैंने बहुत ट्राई किया, मैं लेके भी आई। और रात को तो मैं बहुत राधा रानी और कृष्णा जी के आगे बैठ के रोई भी बहुत। कल मैं चार सौ रुपये के बाल खरीद के लाई, सिल्की वाले, अच्छे वाले, अच्छे से अच्छे, कि इनसे मैं चोटी बनाऊंगी। वो भी मेरे से नहीं बनी, वो सिलाइयों से बाल निकल निकल के सारे ख़राब हो गए और वो किसी काम के नहीं रहे और वो भी नहीं बने। ये पुराने बालों से ही मुझे काम चलाना पड़ा। मुझे था Karwa Chauth पे मैं बाल नहीं लगाऊंगी उनको, पर नहीं लगा पाई। और यहाँ पर राधा रानी के सर पे मैंने हेयर बैंड बनाना था फूलों वाला, आ, पर मैं वो नहीं बना पाई। ये मैंने फूल बनाए हैं, छोटे छोटे हैं, बिल्कुल छोटे, बिल्कुल बारीक वाले फूल हैं। ये मैंने अपने हाथों से बनाए हैं। ये राधा रानी ने आ, मेरे को हिम्मत दी ये फूल बनाने की। ये मैंने मुंबई में सीखे थे। आ, मेरी जो छोटी सिस्टर बनी हुई है नेबर, आप शायद जानते भी होंगे, वॉइस ऑफ ज्योति पे मैं व्लॉग डालती हूँ, उसमें जेडन जो बच्चा है उसकी मम्मी, उन्होंने मुझे ये फ्लावर्स सिखाए थे बनाने। बहुत कुछ सीखा है मैं, छोटे छोटे लोगों से बहुत कुछ सीखा है मैंने। हर छोटा जो मेरे से उम्र में आता है वो मुझे कुछ ना कुछ सिखाता है, तो अच्छा है। सीखने की भी कोई उम्र नहीं होती, सिखाने की भी कोई उम्र नहीं होती। तो मेरे में लगन है हर चीज़ को सीखने की। तो बस यही कहूँगी, आपको shringar कैसा लगा लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, जिससे आपको आने वाले व्लॉग की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और प्लीज़ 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 आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको shringar कैसा लगा। और सारा कुछ अभी इसमें कुछ और और इंक्लूड हुआ है, वो आपको कल नए व्लॉग में मिलेगा। आधा व्लॉग रह गया है, वो मैं कल डालूंगी। ये आज का आधे दिन का व्लॉग था, इसमें से और कलीरे और कुछ कुछ लहंगे में और आ, मतलब ज्वेलरी वगैरह ऐड हुई है और उनका कुछ सामान है, शाम को पूजा करेंगे Karwa Chauth की, वो सब इसमें ऐड होगा। तो वो व्लॉग मैं आपको कल दूंगी। आ, इसका जो सेकंड पार्ट आएगा Karwa Chauth का, तो आप प्लीज़ इतने तक का ही कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, शेयर कीजिएगा प्लीज़ अपने रिश्तेदारों को और अपने दोस्तों को, सबको शेयर करके ये वीडियो बताइएगा कि ये shringar किया है मैंने मैंने नहीं, राधा रानी ने जो करवाया था। तो प्लीज़ इसको शेयर कीजिएगा और बेल आइकन दबाना ज़रूर याद रखिएगा। और जो नए लोग हैं उनको थैंक यू वेरी मच, बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, आगे भी करते रहिएगा। आपकी सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हरे कृष्णा, राधे राधे, हैप्पी Karwa Chauth आप सबको।